एक लड़का जिसे फांसी की सज़ा हो रही थी, जज साहब ने उसे उसकी आखिरी इच्छा पूछी तो वह फूट फूट कर रोने लगा। जब जज साहब ने कहा कि तुम अपनी आखिरी इच्छा बताओ, हम तुम्हारी आखिरी इच्छा मरने से पहले ज़रूर पूरी करेंगे, तो वह बोला, जज साहब मैं एक रात अपनी पत्नी और बेटे के साथ बिताना चाहता हूँ, यही मेरी आखिरी इच्छा है। दोस्तों, यह कहानी बहुत ही भावुक और दिल को छू लेने वाली है। चलिए शुरू करते हैं। रवि और रोहन दोनों बहुत अच्छे दोस्त थे, साथ में पढ़े लिखे खेले थे, लेकिन रोहन की नौकरी उसके मामा ने शहर में लगवा दी और रवि यहाँ गांव में अकेला पड़ गया। गांव में उसकी माँ थी, पिताजी थे नहीं। माँ की भी तबीयत सही नहीं रहती थी। कुछ महीने बाद माँ का भी देहांत हो गया। रवि अकेला पड़ गया तो रोहन गांव आया और रवि को अपने साथ दिल्ली ले गया। उसने कहा, मेरे मामा तुम्हारी भी नौकरी लगवा देंगे। दिल्ली पहुंचकर रवि की नौकरी अपने साथ ही लगवा ली। वहाँ कंपनी में एक सोनिया नाम की लड़की काम करती थी, जिसे रोहन बहुत पसंद करता था, लेकिन वह रोहन को बिल्कुल पसंद नहीं करती थी, क्योंकि रोहन मनचला और सभी लड़कियों को फ्लर्ट करता रहता था। जब रवि कंपनी में पहले दिन आया तो सोनिया ने रवि को देखकर खुद ब खुद दोस्ती का हाथ बढ़ाया। रवि था भी बिल्कुल सीधा साधा, कम बात करने वाला। इस तरह से सोनिया और रवि की दोस्ती हो गई। रवि और रोहन किराए के कमरे में रहते थे। रोहन हमेशा कहता था कि मैं तुमसे ज़्यादा स्मार्ट हूँ, पर सोनिया ने पता नहीं तुम में ऐसा क्या देखा जो मुझ में नहीं देखा। धीरे धीरे सोनिया और रवि एक दूसरे से प्यार करने लगे। सोनिया के घर वालों को भी रवि से शादी करने के लिए तैयार थे, लेकिन शादी के बाद जब रोहन को पता चली तो वह भड़क गया। बोला, रवि तुमने यह अच्छा नहीं किया, सोनिया से मैं प्यार करता था। रवि ने कहा, लेकिन वह मुझसे प्यार करती है, तुमसे नहीं। दोस्त प्यार ज़बरदस्ती नहीं करवाया जाता। तो रोहन बोला, ठीक है, शादी तू कर ले, लेकिन सुहाग रात मैं ही मनाऊंगा। वह बोला, हम दोस्त हैं ना। यह सुनकर रवि ने रोहन की कॉलर पकड़ ली और दोनों की लड़ाई हो गई। रवि और रोहन दोनों अलग अलग रहने लगे। पंद्रह दिन बाद रवि और सोनिया की शादी हो गई। रवि ने रोहन को शादी में बुलाया, लेकिन वह नहीं आया। करीब डेढ़ साल बाद रोहन रवि को रास्ते में मिला और बोला, बेटा हो गया है, अभी तक नाराज है, मुझे बुलाया तक नहीं। रवि ने रोहन को गले लगा लिया और बोला, मैं तुझसे नाराज कैसे हो सकता हूँ, मैंने तुझे शादी में बुलाया लेकिन तू नहीं आया, चलो घर। रोहन बोला, आज तो मैं पार्टी लूँगा। रवि ने कहा, हाँ चल। रवि ने सोनिया को फ़ोन किया कि रोहन घर पर आ रहा है, खाना बना लेना। दोनों घर पहुँचे तो सोनिया खाना बना रही थी।
रोहन ने रवि के बेटे को गोद ले लिया जो एक महीने का हो गया था। उसे उसने पाँच सौ रुपये दिए। जब तक रवि के कंपनी से फ़ोन आ गया कि बहुत अर्जेंट है, अभी अभी आ जाओ। बारिश हो रही थी लेकिन रवि का जाना भी अर्जेंट था। उसने सोनिया से कहा, तुम खाना बनाओ, मैं दस बजे तक आता हूँ। उसने रोहन से कहा, तुम रुकना, साथ में खाना खाएंगे। रोहन उसके बेटे को कम सोनिया को ज़्यादा देख रहा था क्योंकि उसकी नज़र तो वैसे ही सोनिया पर ख़राब थी। थोड़ी देर बाद उसने कमरा बंद कर लिया, यह कहकर कि बारिश हो रही है, पानी अंदर आ जाएगा। और फिर उसके बेटे को पलंग पर लिटा दिया और सोनिया को पीछे से पकड़ लिया। सोनिया, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ और आज भी करता हूँ, हमेशा करता रहूँगा। I love you Sonia. Ravi को छोड़ दो और मेरे साथ भाग के चलो, रोहन अपने बेटे को संभाल लेगा। तभी सोनिया ने उसे धक्का दिया और रवि को फ़ोन किया कि यहाँ पर जल्दी आ जाओ, नहीं तो ये रोहन कुछ भी कर देगा, हमारे बेटे को भी मार देगा। रोहन ने सोनिया का फ़ोन छीनकर फेंक दिया। सुबह पुलिस वाले आए और रोहन के खून का इल्ज़ाम रवि पर था और पुलिस वाले उसे ले गए। वहीं पर उसे जब कोर्ट में ले जाया गया तो जज साहब ने उसकी आखिरी इच्छा पूछी तो वह बोला, मैं एक रात अपनी बीवी के साथ बिताना चाहता हूँ और अपने बच्चे को जी भर कर देखना चाहता हूँ। ऐसी इच्छा जज साहब ने अपनी ज़िंदगी में कभी किसी ने नहीं की थी, लेकिन मरने वाले की आखिरी इच्छा ज़रूर पूरी की जाती है, तो जज साहब ने भी उसे मना ना कर सके और उन्होंने उसकी पत्नी को खबर कर दी। लेकिन कमरे के बाहर पुलिस वाले तैनात थे, अंदर वॉइस रिकॉर्डर लगा हुआ था जिससे कि उन दोनों के बीच की सारी बातें जज साहब को सुनाई दें। जब वह कमरे में गया तो उसकी पत्नी उसका छः महीने का बच्चा पहले से मौजूद था। उसने अपने बच्चे को गले लगाकर फूट फूट कर रोने लगा और साथ में अपनी पत्नी को भी गले लगा लिया। दोनों तड़प तड़प कर रो रहे थे कि हमारा साथ यह आखिरी मिलन है, उसके बाद ज़िंदगी में मैं तुम्हें कभी नहीं मिल पाऊँगा, कभी गले नहीं लगा पाऊँगा। उसकी पत्नी रोई जा रही थी, आपने ऐसा क्यों किया, मेरे खून का इल्ज़ाम अपने सर पर क्यों लिया, जबकि उस रात रोहन मेरी इज्जत लूटना चाहता था और मैंने आपको फ़ोन किया तो उसने मेरा फ़ोन फेंक दिया और मेरे साथ ज़बरदस्ती करने लगा, मेरे बच्चे को मारने की धमकी दे रहा था। मुझे कुछ समझ नहीं आया और मैंने अपने ऊपर से उसे धक्का दिया और बगल में एक स्टूल रखा था और वही स्टूल मैंने उसके सिर पर मार दिया और वह मर गया। लेकिन उसके इल्ज़ाम आपने अपने सिर पर ले लिया। सोनिया रवि के पैरों से लिपट कर रो रही थी। रवि बोला, अगर तुम्हें फांसी हो जाती तो इस नन्ही सी जान को कौन परवरिश करता।
एक छोटे बच्चे के लिए माँ बहुत ज़रूरी होती है। अगर मैं नहीं रहूँगा तो मुझे यकीन है तुम मेरे बच्चे को पाल लोगी, लेकिन अगर तुम चली जाती तो शायद मैं उतने अच्छे से बच्चे को परवरिश न कर पाता। सोनिया बोली, मैं सबको बता दूंगी कि रोहन को मैंने मारा है। वह मेरी इज्जत लूटने की कोशिश कर रहा था, मेरे बच्चे को मार देता और मैंने खुद को अपने बच्चे को बचाने के लिए रोहन पर वार किया था। तभी रवि ने सोनिया को अपनी कसम दे दी, अगर मेरी और मेरे बेटे के खातिर तुम्हें चुप रहना पड़ेगा। सोनिया बोली, तब भी तुमने मुझे चुप करा दिया था। मैं दुनिया से चला जाऊंगा, लेकिन मेरे बेटे के रूप में हमेशा मैं तुम्हारे साथ रहूंगा, लेकिन अगर तुम चली गई तो मैं शायद रह ना सकूंगा। और दोनों एक दूसरे से लिपटकर पूरी रात ऐसे ही रोते रहे। सोनिया बोली, मुझे भी अपने साथ ले चलो, मुझे इस दुनिया में नहीं रहना, मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकती हूँ। रवि बोला, तुम्हें मेरे बेटे की खातिर जीना है। यह सब बातें जज और उसके साथियों को भी सुनाई दे रही थी। उन दोनों के इस भावुक मिलन को देखकर, उनकी बातें सुनकर उनकी आंखों से आंसू झरझर बह रहे थे। दूसरे दिन जब सोनिया रवि को छोड़कर जाने लगी तो बार बार मुड़कर अपने पति के गले लग रही थी। रवि कभी अपने बेटे के माथे को चूमता तो कभी सोनिया को गले लगा लेता। सोनिया बोली, रवि हमारा सपना अधूरा रह गया, काश हम जिंदगी का सफ़र साथ तय करते। और दोनों फूट फूट कर रोने लगे। यह सब देखकर बाहर खड़ी पुलिस भी अपने आंसुओं को रोक ना सकी। रवि बोला, इस जन्म में न सही, अगले जन्म में हम जरूर मिलेंगे और ताउम्र साथ रहेंगे। सुबह दूसरे दिन जब रवि को फांसी होनी थी तो जज ने और उसके साथियों ने यह फैसला लिया कि रवि बेगुनाह है और उसकी पत्नी ने अपनी इज्जत बचाने के लिए और अपने बेटे की जान बचाने के लिए वार किया था। अपने बचाव में उठाया गया कदम गलत नहीं हो सकता है। अगर यह रोहन को उस टाइम नहीं मारती तो शायद रोहन उसकी इज्जत लूट लेता और शायद उसके बच्चे को भी मार देता, इसलिए यह गुनाह नहीं है। रवि और उसकी पत्नी को दोबारा कोर्ट में बुलाया गया और जज साहब ने उन दोनों को रात का वह ऑडियो और सबको सुनाया। भरी कोर्ट में ऑडियो चल रहा था तो सभी के आंसू बहने लगे। सभी के मन से यही निकल रहा था कि यह दोनों गुनाहगार नहीं हैं और इन दोनों को सज़ा नहीं मिलनी चाहिए। शायद सभी का विश्वास कानून से उठ जाएगा अगर इन दोनों को सज़ा हुई। इस तरह से जज साहब ने भी अपना फैसला सुना दिया कि रवि, तुम और तुम्हारी पत्नी ने कोई गुनाह नहीं किया है, तुम लोगों को बाइज्जत बरी किया जाता है। तुम लोगों को अगले जन्म का इंतज़ार करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तुम दोनों इसी जन्म में ताउम्र एक साथ रहोगे। यह सुनकर सोनिया और रवि ने जज साहब के पैरों के नीचे गिर गए। जज साहब ने दोनों को उठाया और गले लगा लिया।